हेलो एवरीवन, जय हिंद। इस वीडियो में हम ऐसे फाइव ट्रिक्स देखेंगे, वो आपका डेली काम करते वक्त आपका बहुत ही समय सेव करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि किसी भी फाइल को जब भी हम कहां पर अपलोड करते हैं या फिर सिलेक्ट करते हैं तो क्विकली उसको कैसे सिलेक्ट किया जाए। उसके बाद हम देखेंगे कि जो भी फाइल्स हम क्रोम से डाउनलोड करते हैं उसको हम इजी कैसे बना सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि किसी भी active sheet का Path हम कैसे इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। उसके बाद किसी भी folder में आपके पास बहुत सारे फाइल्स है और उन फाइल नेम की लिस्ट आपको एक्सेल में चाहिए तो क्विकली हम कैसे कर सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि फाइल को सेव करते वक्त उसमें डेट को ऐड करके हम उसको सीक्वेंस में कैसे रख सकते हैं। अभी यहाँ पर मेरे पास फोर पीडीएफ है और मैं इनको एक ही पीडीएफ में मर्ज करना चाहता हूँ। तो क्रोम ब्राउजर में जाने के बाद मैं यहाँ पर मर्ज पीडीएफ टाइप कर देता हूँ। उसके बाद सबसे पहली जो वेबसाइट है इसको मैं ओपन कर देता हूँ और यहाँ पर सिलेक्ट पीडीएफ। अभी हम यहाँ से जहां पर भी हमारा Path है वहां पर हम जाते हैं और यहाँ पर पीडीएफ को सिलेक्ट करते हैं। और बहुत बार हमारा जो Path है वो बहुत ही अंदर होता है तो हमें यहाँ पर एक एक folder में अंदर जाना पड़ता है और इसको सिलेक्ट करना पड़ता है। उसकी जगह पर आपके पास जो folder सिलेक्ट है उसमें से इस फाइल को आप डायरेक्ट सिलेक्ट कीजिए और कंट्रोल सी यानी कॉपी कीजिए। उसके बाद यहाँ पर सिलेक्ट पीडीएफ फाइल और यहाँ पर फाइल नेम में आप कंट्रोल वी मतलब पेस्ट कीजिए। उसके बाद ओपन, तो यहाँ पर देखिए वो जो पीडीएफ है वो ऑटोमेटिक अटैच हो जाएगी। और दूसरी बार आप यहाँ पर किसी डॉक्यूमेंट को ऐड करने जाएंगे तो आप उसी Path पर ऑटोमेटिक जाएंगे। उसके बाद आप बाकी के फाइल को यहाँ पर कंट्रोल प्रेस करके सिलेक्ट कर सकते हैं और ओपन, तो यहाँ पर सारे फाइल ऑटोमेटिक आ जाएंगे। इसी तरह से आप जब मेल में अटैचमेंट करते हैं तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये Path सिलेक्ट हो जाएगा, इसको आप कॉपी कर सकते हैं, या फिर आप अल्ट डी प्रेस करेंगे तो ये Path सिलेक्ट हो जाएगा, इसको कंट्रोल सी कीजिए। उसके बाद यहाँ पर सिलेक्ट पीडीएफ फाइल और यहाँ पर आप क्लिक करके इस Path को पेस्ट कीजिए और इंटर प्रेस कीजिए, तो यहाँ पर देखिए वो Path ओपन हो जाएगा। उसके बाद सारे फाइल को कंट्रोल प्रेस करके सिलेक्ट कीजिए या फिर कंट्रोल ए प्रेस कीजिए, उसके बाद ओपन। तो इस तरह से फाइल को या फिर Path को कॉपी पेस्ट करके आप इजीली अटैचमेंट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मर्ज पीडीएफ। अभी जब भी हम किसी फाइल को क्रोम से या फिर ऑनलाइन डाउनलोड करते हैं तो वो फाइल डाउनलोड folder में जाती है। जैसा कि देखिए मैं इसको डाउनलोड कर देता हूँ, तो यहाँ पर देखिए ये डाउनलोड में जा चुकी है। उसके बाद हम यहाँ से सिलेक्ट करते हैं और शो इन folder, तो यहाँ पर सारे फाइल डाउनलोड में आ चुके हैं। और डाउनलोड में हमारे बहुत सारे फाइल्स और फोल्डर्स होते हैं, और हम यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं। इसके लिए आप यहाँ पर देखिए थ्री डॉट है, आप यहाँ पर जाइए और यहाँ पर सेटिंग और सर्च में आप डाउनलोड टाइप कर दीजिए। यहाँ पर डाउनलोड पोर्शन है और यहाँ पर लोकेशन है, तो आप यहाँ से लोकेशन को चेंज कर सकते हैं। उसके बदले आप यहाँ पर ask where to save each file before downloading, इसको आप यहाँ पर ऑन कर दीजिए। अभी देखिए इसको मैं कट कर देता हूँ और यहाँ पर अभी मैं डाउनलोड करूंगा तो हमें किस folder में सेव करना है यह हमें सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर डेस्कटॉप सिलेक्ट कर देता हूँ और ओके। इसके बाद हम जो भी डाउनलोड करेंगे वो ऑटोमेटिक यहाँ पर डेस्कटॉप सिलेक्ट रहेगा, उसके बाद सेव करते जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने जो डाउनलोड किया है वो यहाँ पर आ चुका है। अभी यहाँ पर इस folder में मैं सबको सेव करना चाहता हूँ, तो इस Path को मैं यहाँ से कॉपी कर देता हूँ। यहाँ पर डाउनलोड और यहाँ पर सिलेक्ट करके मैं Path को पेस्ट कर देता हूँ, इंटर। उसके बाद हम जो भी सेव करेंगे वो इस folder में चला जाएगा। सेव। अभी यहाँ पर देखिए इस folder में ये सेव हो जाएगा। इस तरह से जो भी फाइल्स आप क्रोम से डाउनलोड करते हैं वो अगर डाउनलोड folder में जाता है तो आपको उसको कॉपी करके दूसरे folder में पेस्ट करना पड़ता है। उस जगह पर आप ये सेटिंग ऑन कर सकते हैं। अभी हमारे पास ये फाइल ओपन है, लेकिन ये कहां पर सेव है ये हमें क्विकली फाइंड आउट करना है। तो हम यहाँ पर F12 press करेंगे। जैसे हम F12 press करेंगे यहाँ पर सेव एज आ जाएगा। उसके बाद इस Path को हम यहाँ से कॉपी करेंगे, कंट्रोल सी, और यहाँ से कट करेंगे। उसके बाद हम किसी भी folder में जाएंगे और यहाँ पर इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल we मतलब उस Path को पेस्ट कर देंगे और इंटर, तो वो जो folder है वो ओपन हो जाएगा। या फिर आप यहाँ से रन कमांड को ओपन करके यहाँ पर आप उस Path को पेस्ट कर देंगे और इंटर कर देंगे तो वो folder ओपन हो जाएगा। अभी इस folder में बहुत सारे फोल्डर्स, एक्सेल फाइल और पीडीएफ है और इनके नेम की लिस्ट मैं एक्सेल में चाहता हूं, तो यहां से आप इसको सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर सीएमडी और इंटर कीजिए और यहाँ पर dir space slash b space pipe space CLIP clip और इंटर कर दीजिए। अभी किसी भी एक्सेल फाइल में जाने के बाद आप कंट्रोल we कीजिए तो यहाँ पर देखिए हमारे सारे फाइल के नेम यहाँ पर आ चुके हैं। और यहाँ पर देखिए इस फाइल के आगे कोई भी एक्सटेंशन नहीं है, मतलब ये folder है। और यहाँ पर देखेंगे तो ये पीडीएफ है और ये एक्सेल फाइल है। अभी यहाँ पर मेरे पास एक्सेल फाइल सेव है और इनका नेम देखेंगे तो यहाँ पर डेट है, मतलब किस डेट का डेटा है वो आपको ऐसे मालूम हो जाता है। लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे तो ये सीक्वेंस में नहीं है, मतलब यहाँ पर 2021, यहाँ पर देखेंगे तो 2022, यहाँ पर 2020, यहाँ पर 29, मतलब ये सीक्वेंस में नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ये जो फर्स्ट डेट है उसके वाइज ये सॉर्ट हो चुका है।
और इस तरह से आप जब डेट को सेव करते हैं तो वो सीक्वेंस में नहीं आता, उसके जगह पर आप सबसे पहले ईयर, उसके बाद मंथ और उसके बाद डेट इस सीक्वेंस में सेव कर दीजिए। जैसे कि देखिए मैं इनको तुरंत कर देता हूं। अभी यहाँ पर देखिए ये जो 2019, 20, 21, 22, यहाँ पर जनवरी है और यहाँ पर 22, यहाँ पर अगस्त, ये बाद में आ चुका है। मतलब जो लेटेस्ट डेट रहेगी वो सबसे नीचे आ जाएगी और जो ओल्डेस्ट रहेगी वो सबसे ऊपर आ जाएगी। और जब भी ये सीक्वेंस में होता है तो बहुत बड़ा डेटा है तो आपको फाइंड आउट करने में आसानी हो जाती है। और ये मंथ वाइज है तो आप यहाँ पर 2022-04 मतलब अप्रैल और ब्रैकेट में आप जो भी लिखना चाहते हैं वो आप लिख सकते हैं, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर देखिए मैं 2022 डैश तो यहाँ पर देखिए अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, इस तरह से आपका डेटा सीक्वेंस में आ चुका है।
Thank you everyone. अगर ये वीडियो आपको यूजफुल लगा है तो जरूर कमेंट कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.